हेलो नमस्कार मेरे बच्चों, मैं अशोक कुमार साहू, आपका मेंटर, आपका करियर गाइड। स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने इंस्टीट्यूट VOOGLY क्लासेस में। मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? हर हर VOOGLY, घर घर VOOGLY, हर हर VOOGLY, घर घर VOOGLY। मेरे बच्चों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है। और देखिए बेटा, इन revise super lecture series night show के अंदर आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे बच्चों, जो ये नाइट शो क्लासेस आप लोगों के लिए मैंने अरेंज कर रखी है, बच्चों हम लोगों को इन क्लासेस के माध्यम से बेस्ट से बेस्ट परिणाम हासिल करना है। तो देखिएगा मेरे बब्बर शेरों, आज के इस सुपर लेक्चर की शुरुआत करता हूं। पहले मुझे आप ये बताइएगा कि कैसे हैं आप लोग, और एक बार जोरदार नारा लगा दीजिएगा, हर हर VOOGLY, घर घर VOOGLY, और VOOGLY है तो मुमकिन है। मेरे दोस्तों आज फिर वही बात बोलूंगा, काक चेष्टा बको ध्यानम स्वान निद्रा तथैव च, अल्पाहारी ग्रह त्यागी विद्यार्थीनम पंचलक्षणम। मेरे दोस्तों, आपको अपने अंदर, आपको काबिल बनने के लिए, अपनी सक्सेस के लिए, अपनी सफलता के लिए दोस्तों आपको अपने अंदर ये पांचों गुण अपने अंदर डेवलप करके रखना है। हरीश चंद्र, बीके, लिंकन, धीरेन्द्र, रुहाना, सरिता और गुरजीत और रीना, बेटा आप सबको बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है मेरे बच्चों। और फिर से वापस से आज सीखने वाले हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट बेटा, आपकी डे बाय डे की प्रिपरेशन ही आपको सक्सेस बनाएगी। तो आर यू रेडी मेरे बच्चों? जिसने क्लास को लाइक नहीं किया है वो लाइक कर दें, अपने VOOGLY के इस चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों जिसने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है। आपका ये इंडिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट प्रोफेशनल एजुकेशन चैनल मेरे बच्चों, NURSING फील्ड के अंदर is one of the professional medical education channel that giving the free education to for all the nurses. मेरे बच्चों like this, share this and बेटा इसी के साथ शुरू करता हूं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन की। और पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आया है और इस क्वेश्चन को बड़े ध्यान से ही आप समझेंगे, सोल्व करेंगे। एक एक क्वेश्चन हमारी प्रिपरेशन में जो है बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे बच्चों, तो हर क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझे, बहुत ध्यान से सोल्व करें और फिर उसके बाद ही आप आंसर को पुट करें। एक एक सवाल आपकी ब्रेन को इंप्रूव करेगा, एक एक सवाल बहुत वैल्यू रखता है जो यहां VOOGLY के अंदर आपको सोल्व करवाए जा रहे हैं मेरे बच्चों, दैट आर वेरी एक्सीलेंट और नेक्स्ट लेवल कंटेंट्स।
और दे आर वेरी वैल्यूएबल। मेरे बच्चों संडे को आपका टेस्ट रहेगा, तैयार रहना। इन्हीं क्लासेस के अंदर से आपको पूरे 60 या 100 क्वेश्चन का पेपर दूंगा और उस पेपर में अगर आप पास हो जाते हो, बहुत बढ़िया स्कोर कर लेते हो, और हर संडे को ये टेस्ट सीरीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बिना किसी चार्ज के मेरे बच्चों आपको ये जो टेस्ट सीरीज हम लोग कर रहे हैं इसके माध्यम से आपको प्रिपरेशन अंजाम देना है और एक दिन आपको NORCET क्रैक करना है मेरे बच्चों। तो चलो शुरू करूं क्या, पढ़ूं क्वेश्चन? तो चलिएगा मेरे बच्चों। सर मॉर्निंग से लेके नाइट तक हम VOOGLY के साथ जुड़े रहते हैं। थैंक यू रूहाना, आपका ये love affection, I likes this. और हर किसी को अपना सरनेम के पीछे VOOGLY जोड़ लो रे यार। बार बार कहता हूं कि हम सब के अंदर एक सिमिलरिटी होनी चाहिए। हम सब VOOGLY से जितने लोग भी हम पढ़ते हैं, हम सब के अंदर एक सिमिलरिटी मुझे डेवलप करना है मेरे बच्चों। और हमारे नाम के पीछे सरनेम के बाद हम सबको एडिट करके अपने यूट्यूब अकाउंट पे, गूगल अकाउंट पे एडिट करके और अपने नाम के पीछे VOOGLY ऐड कर लेना है सबको मेरे बच्चों। हमारी ये सिमिलरिटी, हमारी Nurses की सिमिलरिटी, हमारी VOOGLY के स्टूडेंट की सिमिलरिटी हमारे बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यू रखेगी। हम सबको एक जैसा दिखना है। तो चलिएगा मेरे बच्चों, शुरू कर रहा हूं। पहला क्वेश्चन पढ़ रहा हूं आपके सामने। The nurse question, the nurse question, the client, आपने क्वेश्चन किया आपके क्लाइंट से about activities just before coming to the hospital and suspect which of the following most likely, क्या बात करी मैंने, most likely contribute to rupturing the client's appendix. मेरे बच्चों आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऐसा एक्टिविटी पेशेंट का हो सकता था जिसकी वजह से मेरे बच्चों पेशेंट का अपेंडिक्स रप्चर हो सकता है। विच एक्टिविटी फाइंड आउट करिएगा इसमें से वो एक्टिविटी मेरे बच्चों जिसकी वजह से अगर पेशेंट ऐसा करेगा तो आपके पेशेंट का अपेंडिक्स रप्चर हो जाएगा और आपको इस पेशेंट के अपेंडिक्स को रप्चर नहीं होने देना है। अगर किसी को अपेंडिसाइटिस है मेरे बच्चों तो क्या होता है सुनिएगा। ये हमारा बॉवेल है, ये लार्ज बॉवेल है, स्मॉल बॉवेल है और ये लार्ज बॉवेल है। मेरे बच्चों याद रखिएगा, पहले थोड़ा सा एनाटॉमी की बात सुनिएगा। जो हमारा ये इंटेस्टाइन होता है ना बेटा, इस इंटेस्टाइन में यहां पर लार्ज इंटेस्टाइन का पहला पार्ट होता है सीकम। कौन सा पार्ट होता है? सीकम। और सीकम के जस्ट 2-3 सेंटीमीटर नीचे ही एक ब्लाइंड पाउच जुड़ा होता है मेरे बच्चों, जिसे वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स के नाम से जाना जाता है। सीकम के 2 से 3 सेंटीमीटर नीचे एक ऑर्गन जुड़ा होता है जिसका नाम होता है मेरे बच्चों वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स। और ये वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स एक ब्लाइंड पाउच है। क्या है मेरे बच्चों?
ब्लाइंड पाउच होता है, इसके अंदर कोई फूड पार्टिकल नहीं जाना चाहिए। लेकिन यदि अगर कोई व्यक्ति बफर के अंदर घुस जाता है और वहां स्वादिष्ट खाना और पसंदीदा खाना होने की वजह से दबा के ठूस के खा लेता है और पैंट भी टाइट वाली पहन लेता है, जो आजकल टाइट फिटिंग चल रही है ना जीन्स वगैरह, ऐसी पैंट पहन करके और अपने पेट को दबा देता है, तो मेरे बच्चों गलती ये हो सकती है कि यहां से फूड सीकम में से पास होके और इस वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स के अंदर जा सकता है। और यदि अगर कोई भी फूड पार्टिकल वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स में चला गया मेरे बच्चों, तो ये वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स को क्या कर देगा, इन्फ्लेमेशन कॉज कर देगा, इन्फेक्शन कॉज कर देगा मेरे बच्चों। क्या कॉज कर देगा बेटा, एक बार बोलो सब लोग मेरे साथ। अरे सब लोग बोलते जाओ, सब लोग बोलते जाओ, सब लोग बोलते जाओ। कंसंट्रेशन हाई रखो मेरे बच्चों, कंसंट्रेशन बहुत हाई रखो, बहुत हाई कंसंट्रेशन के साथ बात को समझो, सुनो और सीखो। तो मेरे बच्चों पेरिटोनाइटिस क्यों कह रहा है रे बेटा, हेल्थ कॉन्सेप्ट, पेरिटोनाइटिस की तो बात ही नहीं कर रहा हूं यहां पर। तो देखिए मेरे बच्चों, यहां पर यदि अगर अपेंडिक्स के अंदर फूड चला जाता है तो अपेंडिक्स में ये जो फूड पड़ा रहेगा, ये फूड पार्टिकल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को जन्म देगा मेरे बच्चों। और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का अगर जन्म हुआ तो इसकी वजह से इंफेक्शन हो जाता है मेरे बच्चों, और इंफेक्शन हो गया तो दो प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी, एक तो इन्फ्लामेशन होगा और इन्फ्लामेशन के साथ ही पेशेंट को फीवर आने वाला है, अंडरस्टैंड। और infection and inflammation due to the entering of the food particles into the appendix just causing the enlargement of the appendix and inflammation of the appendicitis. और my dear student, the infection and inflammation of the vermiform appendix is known as the appendicitis. और अपेंडिसाइटिस हो जाएगा तो डिजीज का नाम क्या होगा मेरे बच्चों, अपेंडिसाइटिस। अब याद रखना मेरे बच्चों, अपेंडिसाइटिस यदि अगर किसी क्लाइंट को हो जाता है तो हमें विशेष जानकारी और विशेष सावधानी क्या रखनी होगी मेरे बच्चों। यदि अगर ये अपेंडिसाइटिस हुआ तो ये अपेंडिक्स था, ये अपेंडिक्स का साइज था यूजुअली, अब इसमें कोई फूड पार्टिकल्स कलेक्ट हो गया है, फ्लूइड भर गया है और इन्फेक्शन हो गया है, इन्फ्लामेशन हो जाएगा, तो इसकी साइज जो है मेरे बच्चों वो बड़ी हो जाएगी, एनलार्ज हो जाता है। और यदि अगर आपका पेशेंट इसके ऊपर गर्म सिकाई करता है या वार्म एप्लीकेशन करता है या हॉट एप्लीकेशन करता है मेरे बच्चों, तो ऐसी स्थिति की वजह से यह अपेंडिक्स जो है वो रप्चर होने का खतरा होता है, फट सकता है। तो आपको जो एक्टिविटीज हैं मेरे बच्चों वार्म एप्लीकेशन वाली, हमारे पेशेंट को कहना है कि इस पे कोई वार्म एप्लीकेशन नहीं करना है आपको। यानी कि ज्यादातर ऐसा होता है कि पेशेंट जैसे ही पेन की कंप्लेन करेगा, पेशेंट बोलेगा कि पेन हो रहा है, तो उसके घर वाले दादी अम्मा क्या करेगी, एक सरसों का तेल गरम करेगी कटोरे के अंदर और इसके यहाँ पर मालिश करना शुरू कर देगी मेरे बच्चों। और गरम तेल से मालिश करने की वजह से ये वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स क्या होगा, हीट को अचीव करके, हीट को ऑब्जर्व करके और ज्यादा डायलेट होगा मेरे बच्चों, और डायलेट होकर के ये रप्चर हो सकता है। और रप्चर होना ही एक सबसे बड़ी मेडिकल इमरजेंसी, सर्जिकल इमरजेंसी होती है मेरे बच्चों। तो कौन सी सर्जिकल इमरजेंसी डेवलप हो सकती है अपेंडिसाइटिस के पेशेंट को? तो अपेंडिक्स का रप्चर हो जाना। और रप्चर हो जाने का सबसे मोस्ट कॉमनली डोमेस्टिक रीजन क्या होता है? वार्म एप्लीकेशन इसका रीजन होता है। तो हम लोगों को बी केयरफुल और केयरफुल रहना है कि just the client appendix is heating pad to the lower abdomen. तो लोअर एब्डोमेन पर यदि अगर आपका पेशेंट हीटिंग पैड अप्लाई करता है तो ऐसी प्रॉब्लम की वजह से इस पेशेंट का अपेंडिक्स फट जाएगा, रप्चर हो जाएगा, और रप्चर हो जाना, फट जाना ही मेरे बच्चों इसकी एक मेडिकल इमरजेंसी होती है। क्या लॉक कर दूं मैं, समझू यहां तक कि जो पढ़ाया है सबको बात समझ में आ गई है? फुल कंसंट्रेशन के साथ बात को सुनना है मेरे बच्चों। बात समझ में आ गई है सबको, यहां तक लॉक कर दूं क्या? <clears throat> कोई प्रॉब्लम, कोई डाउट, कोई क्वेश्चन हो तो बता देना। अंडरस्टैंड मेरे बच्चों? तो चलिएगा, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर जाने वाला है। अंडरस्टैंड? आगे बढ़ रहा हूं मेरे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इन विच पोजीशन, क्या पूछ रहा हूं, पोजीशन पूछ रहा हूं, should the nurse place the client to promote the drainage from the wound. मेरे बच्चों आपसे कहा जा रहा है कि वुंड में से अच्छा ड्रेनेज हो, इसलिए हम पेशेंट को किस पोजीशन में रखेंगे। और देखिए जवाब यहां पर, और आपके लाइक्स की संख्या और लाइव की संख्या में अंतर आ रहा है, और ये डिफरेंस नहीं रखना है मेरे बच्चों। लाइव्स एंड लाइक्स जो मुझे सुन रहे हैं, क्या आप लोग मुझे लाइक नहीं करते हो? अरे आप लोग मुझे लाइक नहीं करते हो, that is very bad for me. But my lectures को तो लाइक करते होंगे, मेरी एजुकेशन को तो लाइक करते होंगे, मेरी टीचिंग को तो लाइक करते होंगे, because that is very excellent और next level education you are getting in the VOOGLY. और second thing, everything is the free of cost. My dear student, that is one channel that is deserving the quality, that is maintaining the quality. Unnecessary content I will never provide to my student. I will provide always a quality in every lecture, in every question. My dear student, my first promise to myself, अपने आप से मेरा पहला प्रॉमिस यही है कि every time I will deliver the quality, every time I will deliver the excellent excellency in my education system, every time I will never sacrifice with the quality. That is my one mission, that is one promise to me. अपने आप से मेरा प्रॉमिस होता है मेरे बच्चों। यहां जितने भी लेक्चर्स आप देखोगे, प्रीवियस लेक्चर्स को उठा करके देखें, हर लेक्चर में आपको इतना एक्सीलेंट दावे के साथ कह सकता हूं बेटा, जान निकाल के रख दूंगा तुम्हारे सामने हाथ में। अगर मेरा कोई लेक्चर तुम पढ़ लो और ये कह दो मुझे कि सर आपके पढ़ाने से मैं सेटिस्फाइड नहीं हूं, मूछ कटवा दूंगा यहां से।
मूछ कटवा दूंगा मेरे बच्चों यहां से। अगर तुम कह दो कोई भी लेक्चर, चैलेंज कर रहा हूं मैं तो, देखो एक तो लेक्चर पढ़ो और बात कुछ भी समझ में नहीं आए, मैं ऐसी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात ऐसी कर रहा हूं मेरे बच्चों कि बिल्कुल कमजोर से कमजोर बच्चे को क्लास में बिठा देना और कोई भी लेक्चर उठा के दिखा देना आप उसको, और अगर लेक्चर समझ में नहीं आए तो फिर मुझे कमेंट करके बताना कि सर आपका ये क्लास मैंने देखा था और ये टॉपिक आप वहां पे पढ़ा रहे थे और वो हमें समझ में नहीं आया। तो मैं कह रहा हूं, मैं गारंटी ले रहा हूं आपकी, तो मैं अपने आप पे इतना कॉन्फिडेंट हूं और मैं सिलेक्शन दिला के रहूंगा मेरे बच्चों। जो मुझसे पढ़ेगा हर व्यक्ति सेलेक्ट होगा, कोई भी कमजोर नहीं रहेगा, ये मेरा वादा है आपसे। Don't worry, I am always with you, I am always standing with you. मैं आपके साथ खड़ा हूं और मरते दम तक खड़ा रहूंगा मेरे बच्चों। ये VOOGLY है मेरे दोस्त, वादों का पक्का है, प्रॉमिस का पक्का है, और प्रॉमिस का पक्का मेरे बच्चों यही एक आपको सक्सेस दिलाने वाला है। तो चलिएगा मेरे बच्चों, मैं कह रहा हूं कि विच पोजीशन, कौन सा position that is promoting the drainage from the wound. बच्चों कौन सा पोजीशन जो वुंड में से ड्रेनेज को प्रमोट करेगा? तो मेरे बच्चों हम अगर हमारे पेशेंट को लिथोटॉमी के अंदर रखें तो ड्रेनेज प्रमोट नहीं होगा, हम रिकम्बेंट के अंदर रखें तो ड्रेनेज नहीं बढ़ेगा, क्योंकि ड्रेनेज जो कर, काम करता है मेरे बच्चों, किसी भी चीज में से, किसी भी वुंड में से जो ड्रेनेज काम करता है, ड्रेनेज होता है, वो किस प्रिंसिपल पर ड्रेनेज काम करता है मेरे बच्चों? ग्रेविटी के प्रिंसिपल पर काम करता है। तो my dear student, you know it very well कि drainage is functions on the principle of the gravity. Gravity के सिद्धांत पर ड्रेनेज काम करता है मेरे बच्चों। किस सिद्धांत पर ड्रेनेज काम करता है? ग्रेविटी के सिद्धांत पर। और मेरे बच्चों यदि ग्रेविटी मेंटेन करोगे तो ड्रेनेज भी अच्छा होगा। और अब देख लीजिए आप कौन सी पोजीशन के अंदर पेशेंट को रखा जाए तो ड्रेनेज जो है वो बेटर बनेगा। तो मेरे बच्चों यहाँ एक ही ऑप्शन एक्सीलेंट लगर नजर आ रहा है मुझे, Fowler is the better choice in case of the maintaining drainage from the wound. Wound से ड्रेनेज मेंटेन करने के लिए Fowler is one of the best choice. और इसका एक्सप्लेनेशन आपके साथ शेयर करना चाहता हूं मेरे बच्चों, ध्यान से सुनना बात को। An open drain relies on the gravity to remove the secretion absorbed by the dressing, और therefore Fowler position is most appropriate for promoting the wound drainage. मेरे बच्चों अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से, नेक्स्ट सवाल हमारे सामने आ चुका है। When changing the client dressing, जब आप पेशेंट की ड्रेसिंग चेंज करते हो Which nursing action is correct? मेरे बच्चों ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल क्वेश्चन है कि आप जब हॉस्पिटल के अंदर वर्क करेंगे तो आपसे पूछूंगा कि जब भी किसी क्लाइंट का सॉइल्ड ड्रेसिंग आप चेंज कर रहे हैं, सॉइल्ड ड्रेसिंग का मीन्स होता है मेरे बच्चों जिसमें क्या है, जिसमें भैया इन्फेक्शन है। क्या है मेरे बच्चों? इन्फेक्शन है। और इन्फेक्शन है तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, और माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो ये स्प्रेड होंगे, और स्प्रेड होंगे तो ये आपको भी, आपको भी इन्फेक्ट कर सकते हैं, और health care infection, health care acquired infection आपको हो सकता है। तो मैं आपसे ये कह रहा हूं कि ड्रेसिंग को रिमूव करते समय हमारा कौन सा एक्शन ऐसा होता है जिससे कि हम इस पूरी प्रोसेस से बच जाएं, इन्फेक्शन हमें ना हो। तो मेरे बच्चों चारों ऑप्शन को देखिए और जवाब दीजिएगा। The nurse remove the soiled dressing with sterile gloves, पहला ऑप्शन दिया है आपको। The nurse frees the tape by pulling it away from the incision. The nurse enclose the soiled dressing within a latex glove. The nurse clean the wound in the circles toward the incision. और मेरे बच्चों लगा दें इस क्वेश्चन पर, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, और ध्यान से समझना बात को। जो लोग आंसर कर रहे हैं ना ए ऑप्शन, उन्हीं का आंसर बिल्कुल ही, और जो लोग आंसर कर रहे हैं सी ऑप्शन, उनका आंसर तो बिल्कुल ही। अब बताइए, आप अनुमान लगाइए, गैस करिए मेरे बच्चों, गैस करिए, आप गैस करके बताइएगा कि क्या बेस्ट आंसर हो सकता है इसका। एक बार फिर आपको ऑप्शन पढ़ने का मौका दे रहा हूं, चारों ऑप्शन को फिर से ध्यान से पढ़ो एक बार, मेरे कहने से फिर से एक बार पढ़ो, रीड करो दोबारा, चारों ऑप्शन दोबारा रीड करो बेटा, दोबारा रीड करो चारों ऑप्शंस को, दोबारा रीड करो और फिर से <coughs> और फिर से गैस करो कि क्या बेस्ट लग रहा है आपको, कौन सा ऑप्शन बेस्ट लग रहा है चारों में से। दोबारा रीड करना है सब बच्चों को, सब बच्चों को दोबारा रीड करना है और रीड करके हमारे अंदर जितनी एफिशिएंसी है उसको गैस करके। अब देखो बात जो है मेरे बच्चों दो ऑप्शन पे अटक गई, बी ऑप्शन तो सबने गलत कर ही दिया, डी भी गलत कर दिया, अब बात केवल ए और सी पे अटक रही है, राइट। अब ए क्या कह रहा है और सी क्या बोल रहा है, सुनो बात को। ए बोल रहा है कि the nurse remove the soiled dressing with the sterile glove. आपसे ऐसा कहा जा रहा है कि नर्स को हमेशा ही जो सॉइल्ड ड्रेसिंग्स होती हैं उनको स्टेराइल ग्लव पहन करके रिमूव करना चाहिए। बात ये भी मुझे सही लग रही है। अगला ऑप्शन पढ़ता हूं सी वाला, the nurse enclose the soiled dressing within a latex glove. तो मेरे बच्चों अगला ऑप्शन हमसे ये कह रहा है कि जो सोइल्ड ड्रेसिंग है उस सोइल्ड ड्रेसिंग को हैंड टू हैंड ही रिमूव करने के बाद ही आपने जो ग्लव्स पहन रखे हैं ना उस ग्लव्स के अंदर फंसा देना चाहिए, फिर उसको फेंकना है डस्टबिन के अंदर। क्या ये बात से आप ज्यादा सहमत हो? अब बताओ आप, अब मुझे ये लगा के बताओ कि A is more greater than C या C is more greater than A. अब ये वाला चॉइस बताओ मेरा, मेरे बच्चों कि आप ज्यादा इंपॉर्टेंस किसको दे रहे हो।
सर मैंने पांच बार एग्जाम दिया बट क्लियर नहीं होता। सीरत बेटा आपका अब और इसी एग्जाम में सिलेक्शन होगा, क्लियर हो जाएगा, ये मेरा वादा है। बस VOOGLY की एक भी क्लास मिस मत करना मेरे बच्चों। आज बाईसवीं क्लास ले रहा हूं। इस नाइट शो सेशन की जो शुरुआत करी है मैंने, हर रात दस बजे लेता हूं और रात दस बजे की ये क्लास का मेरा बाईसवां सेशन है आज आपके सामने लिखा हुआ है। और बाईस के बाईस सेशन में जान है मेरे बच्चों, दम है, पावर है, हर एक क्वेश्चन में क्वालिटी है। सारे अटेंड कर लेना, फिर देखते हैं, बात करेंगे। अब देखो मेरे बच्चों, आप जो कह रहे हो, आप ज्यादा इंपॉर्टेंस किसको दे रहे हो? ए ऑप्शन को ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हो मेरे बच्चों। लेकिन याद रखना ए ऑप्शन जो है ये आपको इंफेक्शन से बचाएगा, इस बात की श्योरिटी पूरी नहीं है। लेकिन जो आप सी ऑप्शन देख रहे हो मेरे बच्चों, उसमें हम क्या कर रहे हैं, ड्रेसिंग को रिमूव कर रहे हैं, ग्लव्स पहन करके ड्रेसिंग को रिमूव कर रहे हैं और रिमूव करने के तुरंत बाद ही ग्लव्स भी फेंकने हैं आपको और ड्रेसिंग भी फेंकनी है। तो क्यों ना हम ऐसा करें कि उस ड्रेसिंग के जो सॉइल्ड मटेरियल है, सॉइल्ड ड्रेसिंग है, उसको ग्लव्स में फंसा करके और फिर हम डिस्कार्ड करें, तो हो सकता है कि वो इंफेक्शन ना फैलाए। तो मेरे बच्चों बड़ी खुशी के साथ आपको जान करके बहुत हैप्पीनेस होगी कि इस क्वेश्चन के अंदर C option is the more priority और मोर ज्यादा most valuable most important intervention <coughs> in this condition. तो ये जो क्लिनिकल क्वेश्चन है मेरे बच्चों, इसमें सी आंसर आपका सही आंसर था। क्रिस्टल क्लियर हो गया, अब सबको आ जाना चाहिए, अब दोबारा गलत ना हो। यहां आपको गलत किया, कंफ्यूजन मैंने पैदा किया आपके अंदर, और आपको सोचने सिखाना है मेरे बच्चों। मेरा जो मेन मोटो है आपके अंदर की सोचने की क्षमता को जागृत करना है। आप सब काबिल है, ब्रिलियंट है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आप सब NURSING कंप्लीटेड हो, आपको बस एक्टिवेट करना है मेरे बच्चों। अगर मैं एक्टिवेट कर पाने में संभव हुआ, सक्सेस हुआ, तो समझूंगा कि बस मैंने अपना काम कर दिया है। और वही एक कोशिश मैं आप सबके सामने कर रहा हूं। सोचने का तरीका अगर आपका डेवलप कर दिया ना, तो जो क्वेश्चन आप पढ़ोगे हर क्वेश्चन का जवाब बहुत ही आसानी से आप करने लगोगे, क्योंकि आपको थोड़े कॉन्सेप्ट सिखाने हैं कि यार अगर ड्रेसिंग को मैं रिमूव कर रहा हूं तो ड्रेसिंग रिमूव करने के बाद अगर मैंने ग्लव्स पहन करके किया तो ये कॉमन बात है, लेकिन यदि अगर ड्रेसिंग को रिमूव करके ग्लव्स के अंदर रख के मैं डिस्कार्ड कर रहा हूं, फेंक रहा हूं, तो that is very very most, uh, advance practice. तो ये सेकंड वाला जो मेथड है मेरा, ये थोड़ा एडवांसिंग लग रहा है मुझे। इसमें क्या होगा कि इसमें इंफेक्शन की संभावना जो है और ज्यादा कम हो जाएगी। तो मेरे बच्चों सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के लिए। मेरे बच्चों आपके लिए एक कोटेशन, एक मोटिवेशनल बात। जिंदगी में सफलता कभी भी पक्की नहीं होती है मेरे दोस्त, और असफलता कभी भी अंतिम नहीं होती है।
इसलिए आप अपनी कोशिश तब तक जारी रखना मेरे बच्चों जब तक आपकी जीत एक इतिहास ना बन जाए। मेरे बच्चों याद रखना ही बात। अगली बात करता हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, aside from the rectal bleeding which information in the client medical history strongly suggest colorectal cancer. मेरे बच्चों क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है पेशेंट का कोलन और ये है पेशेंट का रेक्टम। आपसे कह रहे हैं कि कोलन और रेक्टल एरिया के अंदर यदि अगर किसी को कैंसर हो जाए, यानी कि ट्यूमर हो जाए मेरे बच्चों, तो इस पेशेंट के साथ ये जो कंडीशंस दी हुई हैं इनमें से कौन-कौन सी कंडीशंस इस पेशेंट के साथ होने वाली है। ये ऑप्शन पढ़ें ध्यान से पढ़ करके वन बाय वन, और अपने आईक्यू से अगर आप गैस भी करेंगे तो पूरी दिमाग से आपको गैस करके जवाब लगाना है। तो चलिएगा मेरे बच्चों, आप पूरा बेटा जिसको भी, आ, डिस्कार्ड करने से बायोमेडिकल वेस्ट बीएमडब्ल्यू पे मेरा पूरा सुपर लेक्चर लिया हुआ है, बायोमेडिकल वेस्ट पे मैंने पूरा धुएंदार सुपर लेक्चर लिया हुआ है, उसको खोल के एक बार पढ़ लेना, जिंदगी का सबसे बढ़िया काम कर लोगे आप। मेरी कोई क्लास अगर आपने कंप्लीट कर ली, मेरे वीडियोस कंप्लीट कर लिए मेरे बच्चों, समझो आपने तैयारी की सारी स्टेजें पार कर ली। और करके देख लेना, मैं चैलेंज कह रहा हूं, वादा कर रहा हूं आपसे, करके देख लेना बेटा कोई क्लास। मैं जब कह रहा हूं बायोमेडिकल वेस्ट का लेक्चर आपको पढ़ लेना है समय निकाल करके, जब भी तुम्हें समय मिले इस लेक्चर को जरूर सुन लेना, टॉप में ही दिख जाएगा आपको। तो देखिए मेरे बच्चों, अगर किसी को कोलोरेक्टल कैंसर है तो कैंसर के लिए आपको मैंने वार्निंग साइन सिखा रखे हैं, और वार्निंग साइन क्या कहते हैं मेरे बच्चों, caution, C A U T I O N. ये टोटल सेवन लेटर्स, हर एक लेटर इंडिकेट करता है मेरे बच्चों कैंसर का एक वार्निंग साइन। और देखते हैं यहां पर कौन-कौन से मैच होते हैं। The client state that bowel habits are changed. मेरे बच्चों unusual bowel habits, unusual bowel and bladder habits, अगर किसी पेशेंट की bowel and bladder habit disturb है, यानी कि पेशेंट को यदि अगर कॉन्स्टिपेशन है या पेशेंट को यदि डायरिया है मेरे बच्चों, तो होश ना हो कि ये डायरिया और constipation, bowel habits, disturbed bowel habit cancer को इंडिकेट करता है, और इसीलिए पहला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही ऑप्शन है मेरे बच्चों। ठीक हो गया पहला ऑप्शन। अरे पहला ऑप्शन समझ में आ गया क्यों आया? हमने कहा बोवेल हैबिट्स चेंज हो जाना, बोवेल हैबिट्स का चेंज हो जाना। मेरे बच्चों the client has insulin dependent diabetes, इसका कैंसर से कोई संबंध नहीं है। The client experience the chronic indigestion, मेरे बच्चों क्रोनिक इंडाइजेशन पेशेंट को हो रहा है, लेकिन जरूरी नहीं है कि कैंसर की वजह से ही क्रोनिक इंडाइजेशन हो रहा हो। इसलिए याद रखना मेरे बच्चों, इसको हम शामिल नहीं कर सकते हैं, सी ऑप्शन भी गलत है। The client has had a history of hepatitis, hepatitis का कोलन कैंसर से कोई संबंध नहीं है। और मेरे बच्चों the client has the dull abdomen pain, अगर पेन हो रहा है एब्डोमिनल एरिया के अंदर, डल एब्डोमिनल पेन हो रहा है मेरे बच्चों, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सटीक ऑप्शन आपको मिल गया है। ये ऑप्शन भी ऐसा ऑप्शन है मेरे बच्चों जो कहीं ना कहीं हमें कैंसर की तरफ इशारा करता है, कोलोरेक्टल कैंसर की तरफ इशारा करता है मेरे बच्चों। किस तरफ? कोलोरेक्टल कैंसर की तरफ इशारा करता है मेरे बच्चों। कोलोरेक्टल कैंसर इधर इशारा कर रहा है कोलोरेक्टल कैंसर की तरफ। क्यों? The client have the dull abdominal pain, और इसीलिए ई ऑप्शन भी हमारा सही निकल चुका है। तो ए ऑप्शन हमारा करेक्ट निकला, ई ऑप्शन करेक्ट निकला। Client has a history of the drug abuse, और मेरे बच्चों ड्रग अब्यूज का हिस्ट्री होना that is not any relevant option to the cancer. Cancer से इस ऑप्शन का कोई संबंध नहीं है। तो मेरे बच्चों इसमें से एक और ऑप्शन जो आपको लग रहा था लेकिन मैंने उसको क्रॉस मार दिया, तो वो कौन सा ऑप्शन था मेरे बच्चों? आपको लग रहा था, मैं बताता हूं अभी आपका कंफ्यूजन, आपको लग रहा था कि the client experience chronic indigestion. Sir इस ऑप्शन को आपने तो नहीं पूछा लेकिन मैं बता रहा हूं सर, इस ऑप्शन को आपने क्यों हटा दिया, इसको क्यों शामिल नहीं किया? मेरे बच्चों जो क्रोनिक इंडाइजेशन का कारण होता है ना, ज्यादातर क्रोनिक इंडाइजेशन होता है मेरे बच्चों गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स की वजह से, यानी कि अगर स्टोमक में कोई प्रॉब्लम हो मेरे बच्चों तो उसकी वजह से इंडाइजेशन होता है। स्टोमक प्रॉब्लम्स के कारण इंडाइजेशन होता है मेरे बच्चों, कोलन की वजह से इंडाइजेशन नहीं होता है। कोलन की वजह से, कोलन की प्रॉब्लम की वजह से एब्जॉर्प्शन अफेक्ट होता है मेरे बच्चों। क्या अफेक्ट होता है? एब्जॉर्प्शन अफेक्ट होता है, डाइजेशन अफेक्ट नहीं होता है। आप समझ गए अब क्यों मैंने इस ऑप्शन को, सी ऑप्शन को जो आपको लग रहा था क्यों हटा दिया है, इसको क्यों शामिल नहीं किया इस क्वेश्चन के आंसर में। और क्वेश्चन आपसे कह रहा था aside rectal bleeding which information in the client medical history strongly suggest colorectal cancer. क्या कहा? Strongly suggest, strongly suggest, strongly suggest. तो हमें ऐसे ऑप्शन फाइंड आउट करने थे that are strongly suggest the colorectal. तो क्या अब बताइए मैं सी ऑप्शन को शामिल करूं क्या अपने आंसर के अंदर? अब आप बताइएगा, पूरा दिल से बताइएगा, क्या सर को ये सी ऑप्शन शामिल करना चाहिए? बोलो मेरे बच्चों, क्या सर को ये सी ऑप्शन जो है ये शामिल करना चाहिए? नहीं करना चाहिए मेरे बच्चों, क्योंकि प्रॉब्लम जो है वो कोलोरेक्टल है, और कोलोरेक्टल जो प्रॉब्लम है मेरे बच्चों, अगर ये अफेक्ट करेगा तो न्यूट्रिएंट के एब्जॉर्प्शन को अफेक्ट करेगा मेरे बच्चों।
कहीं से कहीं तक डाइजेशन को बिल्कुल अफेक्ट नहीं करेगा। तो सर को ये सी ऑप्शन शामिल नहीं करना चाहिए। तो आप सब क्लेरिफाई हो चुके हो मेरे बच्चों कि सर ने सी ऑप्शन को क्यों नहीं लिया। I, I hope you understand everything ना। तो मेरे बच्चों इसमें केवल दो ही ऑप्शन सही हैं, ए और ई ऑप्शन। क्या क्रिस्टल क्लियर हो चुका है? कोलोरेक्टल कैंसर सबको समझ में आ चुका है, क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, एवरीथिंग अंडरस्टूड ना मेरे बच्चों। क्वेश्चन एक होता है लेकिन उसके अंदर हम छोटे-छोटे कम से कम 20 क्वेश्चन सीखेंगे, तब जाके हम NORCET, NCLEX, AIIMS क्वालिफाई करने के बारे में सोच सकते हैं। इन्हीं में से वो छोटे-छोटे सिंगल लाइनर बनाता हूं मेरे बच्चों जो आपके AIIMS में आते हैं। क्रिस्टल क्लियर हो गया है? अगले क्वेश्चन के लिए तैयार हो जाइए आप। Which statement by the client indicate that additional teaching is needed before the sigmoidoscopy? मेरे बच्चों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। हम करने वाले हैं पेशेंट का sigmoidoscopy, और sigmoidoscopy के लिए आप पेशेंट का प्रिपरेशन कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं मेरे बच्चों? पेशेंट प्रिपरेशन आप कर रहे हो। पेशेंट प्रिपरेशन यदि बेटा आप कर रहे हो तो ऐसी स्थिति में आपका पेशेंट इनमें से चारों में से कौन सी बात अगर बोल देता है तो आप उसकी उस बात को करेक्ट करोगे, वापस से एडिशनल टीचिंग करना पड़ेगा। तो चलो चारों ऑप्शन को ध्यान से पढ़ो और गैस करो कि बिल्कुल सही आंसर आप दे सको। अपनी आईक्यू से सोच करके देखना। पहली बात पेशेंट ने बोली आपसे कि I should plan to spend the night in the hospital. Question को ध्यान से समझ लो, जवाब तुम देना शुरू कर देते हो लेकिन बेकार की बात करते हो तुम लोग, गुस्सा आता है फिर मुझे ऐसी बात पर। बिना पढ़े, बिना समझे, बिना सोचे आंसर लिखने की जरूरत नहीं है। क्यों लिख रहे हो? गलती करोगे यार, गलत क्यों करें अपन? पूरे लेक्चर में अपने को कोशिश ये करना है कि ज्यादा से ज्यादा आंसर आपको सही निकले, ज्यादा से ज्यादा सही निकालने की क्षमता अपने अंदर, सोच ही ऐसी डेवलप कर लो मेरे बच्चों कि जब आप साहू सर का super lecture night show attend करने आते हो तो उस समय आपको ये विचार लेके आना है अपने मन में कि सर के सारे क्वेश्चंस का जवाब मुझे ज्यादा से ज्यादा सही देना है। कोशिश ये करनी है, ऐसी स्ट्रेटेजी के साथ तैयारी करो। समझ में आ गई बात? तो आपने कहा I should eat a light meal the evening before the examination. तो पेशेंट ने ऐसी कौन सी बात बोली कि उस पे आपको करेक्ट करना पड़ेगा, एडिशनल टीचिंग करनी पड़ेगी। मेरे बच्चों इसने क्या गलत बोला इसमें कि जब I should eat a light meal at the evening before the examination, कि कल अगर इसका एग्जामिनेशन होगा तो आज रात को इसको बहुत हल्का खाना खाना है। क्या बात गलत करी है क्या? कोई गलत बात नहीं करी है, सही बात करी है। जिसको भी कभी sigmoidoscopy आपको करना हो मेरे बच्चों, उस पेशेंट को कह देना कि कल शाम को आपको बिल्कुल लाइट खाना खाना है। अंडरस्टैंड? फिर बात को समझ नहीं रहे हो तुम लोग।
फिर से जवाब बी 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 कर रहे हो, समझ, समझो तो सही बात को, गलत बात बतानी है आपको कि गलत बात कौन सी करी है पेशेंट ने, यही तो कह रहा है question. Which statement by the client indicate that additional teaching is required before the sigmoidoscopy. Patient ने ऐसी कौन सी गलत बात बोली है मेरे बच्चों जिसमें हमें वापस इसकी एडिशनल टीचिंग करने की जरूरत है। इसने बोला ये I should eat a light meal the evening before the examination. तो बात बिल्कुल सही बोली इसने कि जिस दिन मेरा नेक्स्ट डे एग्जामिनेशन होगा, sigmoidoscopy होगा, तो आज रात को मुझे बहुत हल्का खाना खाना है। बात सही बोली है मेरे बच्चों, कोई गलत बात नहीं बोली है। ऐसा ही इंस्ट्रक्शन आपको देना है आपके पेशेंट को। जब भी sigmoidoscopy का केस आप हैंडल करोगे उसको कहना है कि टेस्ट के एक दिन पहले रात को आपको हल्का खाना खाना है। दूसरी बात, अब flexible scope will be inserted into my rectum, और रेक्टम में फ्लेक्सिबल स्कोप घुसाया जाएगा, इंसर्ट किया जाएगा। बात ये भी बिल्कुल ही वाजिब बोली है इसने, कोई गलत बात नहीं बोली है। अंडरस्टैंड? क्योंकि sigmoidoscopy करने के लिए आप जो स्कोप होगा, सिग्मोइडोस्कोप जो होगा वो रेक्टम से होकर के इंसर्ट करोगे, कोई गलत बात नहीं बोली है। I should take my the prescribe medication in the morning, और जो दवाइयां मुझे लिखी जाएगी वो दवाइयां मुझे लेनी है। कोई गलत बात नहीं बोली मेरे बच्चों, बात बिल्कुल वाजिब बोली है कि जो दवाइयां मुझे दी जाएगी सुबह खाने पीने के लिए वो दवाइयां मुझे लेना है, ऐसी बात मुझे बोली गई है। लेकिन एक बात ये कह रहा है कि मुझे sigmoidoscopy करने के लिए I should plan to spend the night in the hospital. <coughs> Sigmoidoscopy करने के लिए मुझे पूरी रात अस्पताल में रुकना पड़ेगा। मेरे बच्चों sigmoidoscopy ऐसा प्रोसीजर नहीं है कि इसमें पेशेंट को भर्ती करना पड़े, एडमिशन इज नॉट रिक्वायर्ड। मेरे बच्चों पेशेंट का एडमिशन रिक्वायर्ड नहीं होता है, नॉट रिक्वायर्ड। तो क्लाइंट का जो फर्स्ट स्टेटमेंट है मेरे बच्चों, इसमें पेशेंट आपसे ये कह रहा है कि मुझे हॉस्पिटल में ही एडमिट होना पड़ेगा और पूरी रात हॉस्पिटल के अंदर रुकना पड़ेगा। तो क्या ये बात सही है? नहीं। तो आप उसको कहेंगे कि नहीं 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 नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको कोई जरूरत नहीं है पूरी उस दिन जिस दिन जांच होगी उस दिन आपको पूरे रात भर अस्पताल में रुकने की कोई जरूरत नहीं है। जांच होने के बाद ही हम आपको हॉस्पिटल से घर भेज देंगे, आप जा सकते हो, आपको अस्पताल में भर्ती रहने की कोई आवश्यकता नहीं है मेरे बच्चों। और इस बात को आपको करेक्ट करना पड़ेगा, ए ऑप्शन ही इसका सही आंसर है। क्रिस्टल क्लियर हो गया है मेरे गजोधर, बात समझ में आ गई बब्बर शेरो। क्लास को जिसने लाइक नहीं कर रखा है लाइक बटन दबा दीजिएगा। मुझे पता है आप लोग मुझे लाइक नहीं करते हो, लेकिन क्लास को तो लाइक करते हो, मेरी टीचिंग को तो लाइक करते हो। मैं टीचिंग को लाइक करने के लिए बोल रहा हूं ताकि यूट्यूब पे मेरी भी थोड़ी इज्जत रह सके मेरे बच्चों।
और इसके लिए मुझे आपके लाइक की आवश्यकता होती है। बिना कहे क्लास में एंटर करते वक्त लाइक बटन दबा के अपनी अटेंडेंस लगा के ही क्लास में बैठा करें, ताकि सर को ये बोलने की जरूरत ही ना पड़े। तो चलिएगा मेरे बच्चों, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Next question, the nurse assisting with the sigmoidoscopy, आप sigmoidoscopy में असिस्ट कर रहे हो, place the client in which position. मेरे बच्चों यदि अगर आप अपने पेशेंट को sigmoidoscopy करने के लिए असिस्ट कर रहे हो तो मेरे बच्चों sigmoidoscopy कौन सी पोजीशन के अंदर किया जाएगा? पुट द राइट आंसर मेरे बब्बर शेरो कि sigmoidoscopy किस पोजीशन में किया जाता है? लिथोटॉमी के अंदर, सिम्स के अंदर, ऑर्थोपनिक के अंदर, फाउलर के अंदर। मेरे बच्चों याद रखना, lithotomy position, Sims position, orthopneic position और फाउलर पोजीशन। आप में से 99% लोगों ने इस बात का करेक्ट आंसर कर दिया है भैया, बहुत गजब का जवाब दिया है और यहां मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। आप सबका जवाब आ रहा है सिम्स ऑप्शन और सिम्स ही इसका करेक्ट आंसर आएगा मेरे बच्चों। sigmoidoscopy करने के लिए हमें पेशेंट को सिम्स के अंदर रखना होता है, जो एक तरह से लेफ्ट लेटरल पोजीशन कहलाती है। सिम्स का दूसरा नाम क्या होता है मेरे बच्चों? लेफ्ट लेटरल पोजीशन होती है। और इस क्वेश्चन को आप वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लेना बेटा, AIIMS लिख लीजिएगा इस क्वेश्चन पर, इसके बिना AIIMS अधूरा है। और जो क्वेश्चंस मैं मार्क करवा दूं आपको, उन क्वेश्चंस को बिल्कुल स्ट्रिक्टली मार्क कर लेना मेरे बच्चों। क्लास के जो क्वेश्चन है ये सारे AIIMS के पैरामीटर के क्वेश्चन हैं, आपको डेफिनेटली ये कुछ ना कुछ बेहतर ही रिजल्ट बनाएंगे मेरे बच्चों, कोई नुकसान नहीं होगा आपको। मेरे बच्चों याद रखिएगा, ये आपकी खुशकिस्मती है कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं और वो भी बिना किसी चार्ज के। मेरे बच्चों ये मेरा डेडिकेशन है, आपका डेडिकेशन है क्लासेस को शेयर करना, लाइक करना और सर के द्वारा जो इंस्ट्रक्शन आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना। That is your dedication, that is your dedication. Guys, I am fully dedicated for my student and my student should be dedicated for me. That is my wishes. तो मेरे बच्चों याद रखिए, this is the Sims position और सिम्स का दूसरा नाम होता है लेफ्ट लेटरल और ये है मेरे बच्चों नी चेस्ट पोजीशन। अब मैं इसके बारे में आपको थोड़ा सा थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन देना चाहूंगा कि ये सारी जो पोजीशंस होती हैं ये किस किस काम में लेते हैं। तो पहला पोजीशन देखिए मेरे बच्चों, Sims position, which is the left lateral side lying position. तो पहला क्वेश्चन मार्क कर लो मेरे बच्चों कि सिम्स का सेकंड नेम क्या होता है। सिम्स का दूसरा नाम होता है मेरे बच्चों लेफ्ट लेटरल साइड लाइन। मेरे बच्चों is commonly preferred when a flexible sigmoidoscope is used. Mark कर लो यहां पर, अगर फ्लेक्सिबल सिग्मोइडोस्कोप अगर आप यूज कर रहे हो पेशेंट के sigmoidoscopy करने के लिए, फ्लेक्सिबल कौन सा बोल रहा हूं मेरे बच्चों, फ्लेक्सिबल, ध्यान से देखना मैं जो वर्ड पे फोकस कर रहा हूं उस पे, आंसर बदल जाएगा। मैं थोड़ा सा टेस्ट के अंदर जब संडे को मेजर टेस्ट लूंगा ना, एक शब्द चेंज करूंगा जिसमें पूरा आंसर बदल जाएगा और आपको आते हुए भी ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा, कहां गलत करवाऊंगा? यहां पर मैं क्या करूंगा मेरे बच्चों, sigmoidoscopy के पहले यहां पर मैं एक शब्द ऐड कर दूंगा और वो शब्द होगा मेरे बच्चों फ्लेक्सिबल। अगर ये शब्द मैं ऐड कर दूंगा ना मेरे बच्चों, आपका आंसर चेंज हो जाएगा, क्रॉस हो जाएगा इस पे। तो देखिएगा मेरे बच्चों क्या जवाब करना है, कहां सावधानी रखनी है आपको। और ये NURSING Competitive Exams के अंदर होता है और अक्सर AIIMS के अंदर। जब AIIMS आप देते हो आपको लगता है पेपर बहुत सिंपल आया है, लेकिन बच्चों उसमें कुछ ऐसी चीजें छुपी होती है, ऐसे कुछ वर्ड छुपे होते हैं जो आपको पता ही नहीं चलते हैं और आपका सिलेक्शन रुक जाता है। आपको लगता है पेपर बहुत सिंपल है, लेकिन वो सिंपल होता नहीं है मेरे बच्चों। ध्यान से सुनना गजोधर, उसके अंदर जो कंफ्यूजन्स होते हैं वो आपको एक एक्सपर्ट टीचर ही आपके उन कंफ्यूजन्स को दूर कर सकता है, किसी हल्के व्यक्ति की बस की बात नहीं है। तो समझना मेरे बच्चों ध्यान से बात को, ये सिम्स है और सिम्स यूज किया जाता है, लेफ्ट लेटरल साइड लाइन इसका दूसरा नाम होता है। और ये कब यूज करते हैं? जब फ्लेक्सिबल एंडोस्कोप या फ्लेक्सिबल सिग्मोइडोस्कोप आप यूज कर रहे हो। पहला क्वेश्चन सबको मार्क कर दिया है, समझ में आ गया? अरे पहला क्वेश्चन समझ में आ गया क्या मेरे बच्चों? अंडरस्टैंड? अरे भाई मेरे बब्बर शेरो, पहला क्वेश्चन जो मैंने बताया, जवाब दो मुझे। सिम्स पोजीशन का सेकंड नेम क्या है? सिम्स का सेकंड नेम क्या है? चलो आंसर पुट करो फटाफट। What is the second name या what is the another name of the Sims position? My dear student, Sims position का सेकंड नेम है लेफ्ट लेटरल। क्या नाम है? Left lateral side line position. My next question, दूसरा क्वेश्चन सुनिएगा मेरे बच्चों, Sims position is preferred when? Sims position कब प्रेफर किया जाता है? When we are using the flexible sigmoidoscope. जब हम फ्लेक्सिबल सिग्मोइडोस्कोप का यूज करते हैं तो we prefer the, we prefer the Sims position left lateral. Clear हो गया है? आगे बात बढ़ता हूं। अब अगर सिग्मोइडोस्कोप की बात करूं, sigmoidoscopy में नी चेस्ट पोजीशन भी यूज किया जाता है मेरे बच्चों। याद रखना, sigmoidoscopy करने के लिए ये वाला पोजीशन भी यूज किया जाता है, नी चेस्ट भी यूज किया जाता है। अब समझना ये है कि सर नी चेस्ट कब यूज करना है और सिम्स कब यूज करना है। तो मेरे बच्चों नी चेस्ट कब यूज करना है? विद अ रिजिड सिग्मोइडोस्कोप। यदि अगर मेरे बच्चों आप अगर रिजिड सिग्मोइडोस्कोप यूज करोगे sigmoidoscopy करने के लिए तो आपको नी चेस्ट यूज करना है। तो मैंने क्या कहा मेरे बच्चों कि sigmoidoscopy करना है आपको, क्या करना है? Sigmoidoscopy करना है मेरे बच्चों। दो तरह के सिग्मोइडोस्कोप है आपके पास, एक सिग्मोइडोस्कोप है मेरे बच्चों फ्लेक्सिबल और एक आपके पास रिजिड सिग्मोइडोस्कोप है। अब डिपेंड करता है मेरे बच्चों इस स्कोप के आधार पर, फ्लेक्सिबल स्कोप जो होता है वो मेरे बच्चों सिम्स पोजीशन में भी आसानी से अंदर घुस जाता है, लेकिन रिजिड जो स्कोप होता है मेरे बच्चों, ये सिम्स पोजीशन में अंदर नहीं घुसता है और इसके लिए हमें पेशेंट को मेरे बच्चों नी चेस्ट पोजीशन देना होता है। कौन सा पोजीशन देना होता है? नी चेस्ट पोजीशन देना होता है। तभी जाकर इस स्कोप की मदद से आप मेरे बच्चों रात को 10 बजे डेली आपकी क्लास होती है, एक भी लेक्चर मिस मत करना मेरे बच्चों। आप सबसे मेरा विशेष इमोशनल अटैचमेंट है, इसलिए इतना चिल्ला चिल्ला के आपको सजेस्ट कर रहा हूं, इंस्ट्रक्शन दे रहा हूं मेरे बच्चों कि दो चीजें कभी मिस मत करना मेरे साथ। एक तो रात को 10 बजे की क्लास, हर दिन रात को नाइट शो 10 पीएम वाला, और दूसरा संडे का जो टेस्ट मैं बना रहा हूं खुद मेरे बच्चों, वो टेस्ट आप मिस मत करना। ये दोनों चीजें टिल सिलेक्शन, जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता मेरे बच्चों। और मैं तो ये कहता हूं इवन कि सेलेक्ट हो जाओ उसके बाद भी आप मेरी क्लास पढ़ते रहना, अगर जिंदगी में बहुत नॉलेज, नॉलेजेबल व्यक्ति बनना चाहते हो। नर्सिंग ऑफिसर तो सब बनेंगे, लेकिन एक नॉलेजेबल नर्सिंग ऑफिसर बनना है मेरे बच्चों, तो VOOGLY का हाथ कभी मत छोड़ना। रोज और रेगुलर साहू सर की क्लासेस अटेंड करते रहना, देखो चेंज आपके अंदर क्या आता है। मेरे बच्चों लिथोटॉमी पोजीशन की बात कर रहा हूं आप, is used for the cystoscopy. किस लिए? सिस्टोस्कोपी और वेजाइनल एग्जामिनेशन। मेरे बच्चों यदि अगर क्वेश्चन आता है हमारे पास कौन सा, लिथोटॉमी पोजीशन का, तो लिथोटॉमी पोजीशन दो कंडीशन में यूज करते हैं। जब आप सिस्टोस्कोपी करेंगे किसी क्लाइंट का तो लिथोटॉमी देंगे, और या फिर पेशेंट का वेजाइनल एग्जामिनेशन करोगे मेरे बच्चों तो लिथोटॉमी में करना है। मेरे बच्चों क्वेश्चन आता है ऑर्थोपनिक पोजीशन कब यूज करते हैं? Helpful in promoting the rest in the dyspneic individual. मेरे बच्चों यदि आपका पेशेंट डिस्निया का पेशेंट है तो ऐसी कंडीशन में हम पेशेंट को ऑर्थोपनिक पोजीशन में रखते हैं। फाउलर पोजीशन कब यूज करते हैं मेरे बच्चों? When the many reason including the improving ventilation, ventilation improve करना हो तो हमेशा आपको कहता हूं कि फाउलर में आपके पेशेंट को रखो, but not for the sigmoidoscopy. तो मेरे बच्चों चार तरह के क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं यहां पर कि सिम्स कब यूज किया जाएगा। अब जवाब पुट करो, एक एक क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूं मैं। सिम्स कब यूज करेंगे, आंसर लिखते जाना, जैसे ही क्वेश्चन सुनाई दे तुम्हें आंसर तुरंत टाइप कर देना। सिम्स कब यूज करेंगे? जब फ्लेक्सिबल sigmoidoscopy के लिए पेशेंट को तैयार करना हो। नी चेस्ट कब यूज करेंगे? जब रिजिड sigmoidoscopy पेशेंट को करना हो। मेरे बच्चों अगर मैं क्वेश्चन करता हूं आपसे कि पेशेंट को हम लिथोटॉमी कब, कब यूज करेंगे? जब किसी भी पेशेंट का सिस्टोस्कोपी करना हो या वेजाइनल एग्जामिनेशन करना हो तो लिथोटॉमी यूज करेंगे। ऑर्थोपनिक कब करेंगे मेरे बच्चों? अगर आपका पेशेंट जो है वो डिस्निक हो रहा है, डिस्निया इसे हो रहा है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो रही है, तो ऑर्थोपनिक पोजीशन में रखेंगे। यदि पेशेंट को ब्रीदिंग वेंटिलेशन असिस्ट करना हो, वेंटिलेशन इंप्रूव करना हो मेरे बच्चों, तो फाउलर पोजीशन में रखेंगे। अब सवाल एक एक सुनना। पहला सवाल मैं आपको दे रहा हूं मेरे बच्चों, सबसे पहला क्वेश्चन कि भाई सिम्स कब दिया जाएगा, बताइए, मैच करिए।
दूसरा आपको सेकंड क्वेश्चन, नी चेस्ट कब दिया जाएगा मेरे बच्चों, सेकंड क्वेश्चन का आंसर पुट करिए। एक एक क्वेश्चन का आंसर देते जाइए, बिना देखे, बिना देखे जवाब लिखते जाना और मार्क डालते जाना क्वेश्चन के। थर्ड क्वेश्चन, ऑर्थोपनिक पोजीशन कब दिया जाता है मेरे बच्चों, ऑर्थोपनिक पोजीशन कब दिया जाता है। और मेरे बच्चों फोर्थ ऑप्शन है मेरा, फाउलर पोजीशन कब दिया जाता है, फाउलर्स कब देंगे आप। और पांचवा सवाल है मेरे बच्चों आज का कि लिथोटॉमी कब यूज किया जाएगा। जवाब आप लिखिए फटाफट और क्वेश्चन की मार्किंग साथ के साथ लिखते जाना। इनके सही आंसर होंगे मेरे बच्चों। अगर आपको फ्लेक्सिबल sigmoidoscopy करना है, sigmoidoscopy करना है तो my dear student इसको आप सिम्स पोजीशन में करेंगे। यदि आपको रिजिड sigmoidoscopy करना है मेरे बच्चों तो आप इसको नी चेस्ट पोजीशन में करेंगे। यदि अगर पेशेंट को ऑर्थोपनिक की बात करें तो डिस्निया के पेशेंट को हम ऑर्थोपनिक पोजीशन प्रोवाइड करते हैं मेरे बच्चों, जिससे डिस्निया को कंट्रोल किया जा सकता है। यदि फाउलर की बात करूं मेरे बच्चों तो वेंटिलेशन को इंप्रूव करने के लिए, वेंटिलेशन इंप्रूव करने के लिए हम इस पेशेंट को फाउलर पोजीशन देते हैं। मेरे बच्चों लिथोटॉमी की बात करूं तो सिस्टोस्कोपी करने के लिए हम हमेशा ही पेशेंट को लिथोटॉमी और दूसरा वेजाइनल एग्जामिनेशन करने के लिए हम पेशेंट को लिथोटॉमी देते हैं। अब बताइए यहां तक लॉक कर दूं मेरे बच्चों, कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम, कोई लघु शंका, कोई दीर्घ शंका, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम हो, कब्जी, कॉन्स्टिपेशन, गैस फॉर्मेशन कुछ भी हो रहा हो तो बताइएगा। अगर फाइनली सेटिस्फाइड हो मेरी टीचिंग से तो मुझे आपका फीडबैक लिख करके जरूर बताना मेरे बच्चों, ताकि मैं आपके शब्दों को जान सकूं, आपकी भावना को समझ सकूं और बेहतर ढंग से और भी आपको टीचिंग प्रोवाइड कर सकूं। मेरे बच्चों मुझे अपने आप को इंप्रूवमेंट करना है और बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी आप तक पहुंचानी है और इसके लिए मुझे आपके फीडबैक की आवश्यकता होती है मेरे बच्चों। फीडबैक देने में कोई कसर मत छोड़ा करो, VOOGLY ऐप को भी फीडबैक करो, मुझे फीडबैक करो, चैनल पे कमेंट के अंदर आप अपनी ख्वाहिश लिखो। मेरे बच्चों आपका और मेरा जितना अच्छा कम्युनिकेशन बैठेगा हम आसान चीजें बना पाएंगे और बहुत ही आसानी से एक लेवल मेंटेन कर पाएंगे। तो चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूं मेरे बच्चों। अगला क्वेश्चन ध्यान से सुनना समझना। अगला सवाल है, when the client ask the nurse why the neomycin sulphate was prescribed, the most accurate explanation in case the drug is given for which reason. मेरे बच्चों किसी क्लाइंट का सर्जरी होना है और उसको आपने नियोमाइसिन सल्फेट दिया है सर्जरी में, तो किस कारण से इस पेशेंट को नियोमाइसिन सल्फेट दिया जाता है मेरे बच्चों, आप इस बात का जवाब दें। चारों ऑप्शन पढ़े, अगर नहीं आता है तो कोशिश करना गैस करने की और प्रयास ये करना कि सही से सही गैस कर सको। तो चलिए आपके आंसर का मैं वेट कर रहा हूं कि आप क्या आंसर करेंगे। लगाओ अपना दिमाग।
गलत जवाब दिया ना तो अभी ठोकूंगा, ध्यान रखना। अभी आ रहा हूं मैं, देखूंगा आपके सबके जवाब की क्या कर रहे हो तुम लोग। चलिए सुनिएगा ध्यान से मेरे बच्चों, नियोमाइसिन सल्फेट जो है एक एंटीबायोटिक होता है और ये एंटीबायोटिक सबसे अच्छा काम करता है मेरे बच्चों, किसमें? सर्जरी के दौरान। सर्जरी के दौरान नियोमाइसिन सल्फेट एडमिनिस्टर करना कंपलसरी होगा। अब जब आप सेलेक्ट होके प्रैक्टिस में जाओगे तो मेरी इस बात को याद रखना कि नियोमाइसिन सल्फेट सर ने कंपलसरी बोल रखा है। अब क्यों बोल रखा है? खास करके जब, जब गैस्ट्रो की सर्जरी हो रही हो, इंटेस्टाइन की सर्जरी हो रही हो। मेरे बच्चों ध्यान से सुनना, इंटेस्टाइन का कोई सर्जरी है और इंटेस्टाइन की सर्जरी में आप जानते हैं बैक्टीरिया का फ्लोरा होता है। क्या होता है इंटेस्टाइन में? बैक्टीरियल फ्लोरा होता है मेरे बच्चों। और ये बैक्टीरियल फ्लोरा अगर आपने सर्जरी के द्वारा ओपन कर दिया ना मेरे बच्चों, ओपन कर दिया तो ये क्या कर देगा? पेरिटोनियम के अंदर इंफेक्शन फैला देगा। क्या कर देगा मेरे बच्चों? पेरिटोनियम में इंफेक्शन फैला देगा। क्यों इंफेक्शन फैला देगा? क्योंकि जैसे ही आप इंटेस्टाइन को ओपन करोगे मेरे बच्चों सर्जरी के लिए, इसके जो सीक्रेशंस हैं वो रिलीज होंगे और सीक्रेशंस रिलीज होकर के पेरिटोनियम में एंटर कर जाएंगे मेरे बच्चों। तो जो सीक्रेशन होंगे यानी कि सर्जरी इंटेस्टाइन का है और सर्जरी इंटेस्टाइन का है तो पेरिटोनियल सीक्रेशंस इसके साथ मिक्स हो जाएंगे और ऐसा होते ही पेरिटोनियम में इंफेक्शन फैल जाएगा। और आप जानते हो पेरिटोनियम हमारी बॉडी का सबसे बड़ा सीरस मेम्ब्रेन होता है और अगर पेरिटोनियम में इंफेक्शन चला गया मेरे बच्चों तो बॉडी के बाकी के ऑर्गन्स के अंदर भी इंफेक्शन फैल जाएगा। तो हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि जब भी कभी इंटेस्टाइनल सर्जरी अगर किसी पेशेंट को करना है मेरे बच्चों, तो सर्जरी से पहले कौन सा कंपलसरी ड्रग इसको देना है मेरे बच्चों? Neomycin sulphate.
नियोमाइसिन सल्फेट क्या करेगा? It is the antibiotic, ये एक एंटीबायोटिक होता है और जब हम इंटेस्टाइन की सर्जरी करेंगे, इसे ओपन करेंगे, तो इसके अंदर जो बैक्टीरियाज हैं मेरे बच्चों, इन बैक्टीरियाज को ये मेडिसिन जो है वो किल कर देगा। और neomycin sulphate antibiotic is very effective on the intestinal bacterias, commensal bacterias के ऊपर इज वेरी इफेक्टिव। और ये क्या करेगा मेरे बच्चों, इंटेस्टाइनल बैक्टीरियाज को किल कर देगा और बैक्टीरियाज को किल कर देगा। तो अब जब आप इंटेस्टाइन को ओपन करेंगे और इसके जो सिक्रेशन है वो पेरिटोनियम में अगर मिक्स भी होते हैं तो याद रखना मेरे बच्चों वो इंफेक्शन कॉज नहीं करेंगे और our patient will be the safe. Our patient to keep the our patient safe, to keep the our patient free from the infection before any abdominal surgery, you need to compulsory administer the neomycin sulfate. So what is the purpose for the administration of the neomycin sulfate? तो my dear student, रात को 10 बजे की ये क्लास जो है हर दिन आपको अटेंड करनी है, एक भी एक्टिविटी को मिस नहीं करना है, एक भी लेक्चर को मिस नहीं करना है मेरे बच्चों। इसके बाद आपको संडे को जो मैं टेस्ट लेने वाला हूं, इस टेस्ट के अंदर जो मेरी क्रिएटिविटी से आपको नए क्वेश्चन मिलेंगे, ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे मेरे बच्चों जो किसी किताब या गाइड के अंदर नहीं मिलेंगे, केवल VOOGLY के टेस्ट के अंदर आपको दूंगा। मैं खुद अपने हाथों से बनाता हूं, रोज के लेक्चर के बाद मैं रोज क्वेश्चन बना करके ही रात को 12 बजे फिर जाता हूं। तो मेरे बच्चों इस टेस्ट के लिए तैयार रहना और ये जो सारी चीजें पढ़ा रहा हूं इसमें से नए क्वेश्चंस को जन्म दूंगा और फिर आपको ये डिसाइड करना है कि आप कितना कैप्चर कर पा रहे हो। यही एक ऐसा तरीका है मेरे बच्चों जिससे आपका ब्रेन जो है मैं खोल के रख दूंगा और ब्रेन अगर इंप्रूव हो गया ना, सोचने की क्षमता इंप्रूव हो गई ना, तो मेरे बच्चों सिलेक्शन तो आपका बाएं हाथ का खेल हो जाएगा। तो याद रखना मेरे बच्चों कि हम क्या करेंगे, चार ऑप्शन में से क्यों देंगे, to treat any current infection the client में हो, to suppress the growth of intestinal bacteria. मेरे बच्चों इंटेस्टाइनल बैक्टीरिया की ग्रोथ को सप्रेस करने के लिए सर्जरी से पहले नियोमाइसिन सल्फेट दिया जाता है। अब समझ में आ चुका है सब लोगों को, गलत नहीं होगा मेरे बच्चों, आ गई बात समझ में, अरे क्लियर हो गया है ना। तो मेरे बच्चों कोई भी एब्डोमिनल सर्जरी से पहले नियोमाइसिन सल्फेट इसलिए कंपलसरी होता है क्योंकि सर ये एक बहुत पावरफुल एंटीबायोटिक होता है और इस एंटीबायोटिक को हम इसलिए देते हैं सर क्योंकि इंटेस्टाइन की सर्जरी करने के लिए जैसे ही इंटेस्टाइन में इंसीजन लगाएंगे तो इसके अंदर के जो बैक्टीरिया है वो बाहर निकलेंगे और बाहर निकल के जो इसका फ्लूइड निकलेगा उसके साथ पेरिटोनियम में एब्जॉर्ब हो जाएंगे और पेरिटोनियम में अगर सर एब्जॉर्ब हो गए तो पेरिटोनियम हमारी बॉडी की सबसे बड़ी सीरस मेम्ब्रेन होती है जहां से ब्लड सर्कुलेशन पूरी बॉडी के अंदर पहुंचता है। सर यहां से पूरी बॉडी में ये इंफेक्शन फैल सकते हैं, तो हमें इसे रोकना होगा और हम इसे नियोमाइसिन सल्फेट देंगे ताकि ये नियोमाइसिन सल्फेट इन बैक्टीरिया की ग्रोथ को कंट्रोल कर सके और सर्जरी के दौरान कोई इंफेक्शन फैलने की संभावना ना हो। तो अगर मैं शॉर्ट एंड स्वीट में आपसे पूछूं मेरे बच्चों कि एब्डोमिनल सर्जरीज के दौरान अगर इंफेक्शन की फैलने की संभावना को रोकना है तो कौन सी दवा दिया जाना चाहिए? अगर आपसे ऐसा इंटरव्यू में भी पूछूं या फिर आपसे सिंगल लाइनर पूछूं मेरे बच्चों, या आपसे एमसीक्यू बना करके आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर पूछूं, तो I hope कि अब मेरा हर स्टूडेंट इतना एबल हो जाएगा इन सुपर लेक्चर नाइट शोज को पढ़ पढ़ करके कि किसी भी तरह से एग्जामिनर क्वेश्चन को मॉडिफाई कर ले, घुमा ले और उसके लाख कोशिशें कर ले, फिर भी वो मेरे स्टूडेंट का क्वेश्चन गलत नहीं करा पाए। बस मुझे आपसे इतना ही चाहिए मेरे बच्चों कि अगर आप मुझसे पढ़ लें तो मेरा नाम रोशन करें, मेरा नाम खराब नहीं करें। मेरे से एक बार लेक्चर अगर आपने पढ़ लिया तो वो बात पूरी जिंदगी भर आपको याद रहेगी, ये मेरा वादा है। बस आपकी जिम्मेदारी है क्लास को देखते रहो। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूं मेरे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा। During the post operative period the client abdominal incision separates and the bowel protrude through the opening. What is the first action that the nurse should take at this time? और इस पे लगा लीजिए मेरे बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट, और लिख लीजिएगा मेरे बच्चों AIIMS. सवाल को ध्यान से समझना, हम पेशेंट की एब्डोमिनल सर्जरी कर रहे हैं और सर्जरी करने के बाद एब्डोमिनल इंसीजन जो आपने लगाया था, हुआ क्या है मेरे बच्चों, बॉवेल, बॉवेल यानी कि इंटेस्टाइन, बॉवेल मींस इंटेस्टाइन, इसमें से प्रोट्रूजन मतलब बाहर निकल जाना, इंटेस्टाइन इसमें से बाहर निकल करके आ गया है थ्रू द ओपनिंग, ओपनिंग में से बाहर निकल गया है। तो आपसे मैं ये पूछ रहा हूं कि ऐसी सिचुएशन में your first action will be, what will be your first action? पहला, check the vital, call the physician, cover the bowel with moist gauze और push the bowel back through the opening. आप क्या करेंगे, बॉवेल को ओपनिंग में से वापस डाल देंगे। तो my dear student listen carefully, concentration maintain कर लो मेरे बच्चों और ध्यान से सुनो आप इस बात को। अब जो समझाता हूं उस पर फोकस करो, केवल और केवल सुनो ध्यान से जो मैं आपको समझाता हूं। अब सीखना है बात मेरे बच्चों, किसी भी इंसीजन पार्ट में से बॉवेल का प्रोट्रूजन करके और बाहर निकल जाना कहलाता है मेरे बच्चों एविसरेशन। क्या कहलाता है बेटा?
एविसरेशन क्या कहलाता है? पहला क्वेश्चन आपको मार्क करना है कि इंसीजन वाले पार्ट में से बॉवेल के किसी पार्ट का प्रोट्रूजन करके बाहर आ जाना क्या कहलाता है बेटा? एविसरेशन कहलाता है। क्या कहलाता है? एविसरेशन कहलाता है मेरे बच्चों। और एविसरेशन यदि हो जाता है तो हमारी सबसे पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है मेरे बच्चों कि we cover, we cover the bowel, we cover the bowel. सबसे पहले आप बॉवेल एरिया को कवर करिए जहां पर एविसरेशन हो रहा है, कवर द बॉवेल। अब कवर करना है तो मेरे बच्चों कवर द बॉवेल तो किससे कवर करके रखना है my dear student? With the moist gauze. तो याद रखना गोज से आपको स्टेराइल गोज से कवर करना है मेरे बच्चों, स्टेराइल गोज से कवर करना है। और दूसरी कंडीशन सुनिए ध्यान से, ये जो गोज होगा स्टेराइल तो होगा ही सही, लेकिन आपको इसे मोस्ट भी करना है, स्टेराइल मोस्ट गोज से कवर करना है। अब सर इसको मोस्ट करने के लिए हम कौन सा सॉल्यूशन यूज कर सकते हैं, ये बात भी तो आप बताइए सर। अधूरी जानकारी पढ़ाओगे क्या, पूरी जानकारी पढ़ाओ? चलो पूरी जानकारी पढ़ाते हैं मेरे बच्चों। इसको मोस्ट करने के लिए आप एनएस का यूज कर सकते हो या फिर आप पोविडोन आयोडीन का यूज कर सकते हो मेरे बच्चों। इससे मोस्ट करके और आपको dry sterile gauze, moist sterile gauze apply करना है, मोस्ट स्टेराइल गॉस से कवर करना है। हुआ क्या है मेरे बच्चों, अगर ये कोई इंसीजन हुआ है, कोई सर्जरी हुआ है और ये सर्जरी में आपने इंसीजन किया था, ये इंसीजन किया, इसमें हुआ क्या, बॉवेल जो है इसमें से बाहर निकल गया है। बॉवेल यदि बाहर निकल गया इस तरह से मेरे बच्चों, तो इस स्थिति को एविसरेशन बोला जाता है। और एविसरेशन अगर हो जाए तो सबसे फर्स्ट एक्शन आपका ये होना चाहिए कि इसको आपको स्टेराइल गोज से कवर करना है और वो गोज आपको मोस्ट रखना है मेरे बच्चों। मोस्ट रखने के लिए हम एनएस या फिर मेरे बच्चों पोविडोन आयोडीन का यूज कर सकते हैं। समझ में आ गया एविसरेशन का क्या मैनेजमेंट होता है और इंसीजन साइट से बॉवेल का प्रोट्रूजन करके बाहर आ जाना क्या कहलाता है। बात समझ गए, सबको क्लेरिफाई हो गया है ये बात। तो मेरे बच्चों यहां पर सही जवाब का क्या होगा आपका, C option is the right answer in this question. I hope you understand मेरे बच्चों, क्रिस्टल क्लियर है। मोस्ट है क्योंकि बॉवेल अंदर से मोस्ट होता है मेरे बच्चों, और अगर ड्राई यूज करोगे तो उसकी वजह से मॉइस्चर मेंटेन नहीं होगा, क्योंकि बॉवेल जो बाहर निकला है वो हवा के कांटेक्ट में आते ही सूख गया है।
ड्राई हो चुका है। लेकिन मेरे बच्चों we know that कि इंटेस्टाइनल बॉवेल जो है इंटरनली कैसा होता है, मोस्ट होता है, और उसको बाहर निकलने के बाद भी आपको मोस्ट मेंटेन करना है, इसीलिए ड्राई यूज ना करके मोस्ट यूज करना है मेरे बच्चों। डाउट क्लियर हो गया है मेरे बच्चों? जोगाराम बेटा बात समझ में आ गई है, अंडरस्टैंड कि क्यों मोस्ट यूज किया जा रहा है। I hope you understand. मैं एक ही नजर में आपका डाउट देख लेता हूं मेरे बच्चों कि मेरे स्टूडेंट्स को क्या प्रॉब्लम आ रही है। बस आप अपना मैसेज छोड़ दिया करो, मैं आपके मैसेज को पढ़ लूंगा, देख लूंगा, समझ लूंगा। सर मैं AIIMS में हूं लेकिन मुझे ऋषिकेश AIIMS जाना है, तो बेटा आप बिल्कुल सही जगह पर पढ़ाई कर रहे हो। चाहे आप ऋषिकेश AIIMS में जाओ, चाहे आप अमेरिका के AIIMS में जाओ, चाहे चंडीगढ़ के AIIMS में जाओ, चाहे भोपाल के AIIMS में जाओ, चाहे दिल्ली के AIIMS में जाओ, ये आपकी मर्जी होगी मेरे बच्चों। लेकिन मैं इतना डेवलप कर दूंगा आपको कि आप मर्जी पड़े जिस AIIMS में जाना, चॉइस आपकी होगी और होनी भी चाहिए। बच्चे की चॉइस से सिलेक्शन होना चाहिए, तभी जाकर के आपके गुरु का कोई महत्व है, वरना तो क्लास पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है। Luck by chance, <clears throat> selection by chance नहीं होना चाहिए, सिलेक्शन बाय चॉइस होना चाहिए मेरे बच्चों। बाय चांस का क्या मतलब? और मैं तो हमेशा जानता हूं कि मेरे स्टूडेंट को मैं किस्मत के भरोसे कभी तैयार नहीं करता हूं। मेरे स्टूडेंट को मैं कॉन्फिडेंस और हार्ड वर्क में विश्वास करने वाला व्यक्ति हूं और इसी मेथड से मैं आपको प्रिपेयर करता हूं मेरे बच्चों। बस आज के लिए बस इतना ही मेरे बब्बर शेरों, और मिलूंगा कल फिर एक नए शो के साथ कल रात को 10 बजे। तैयार रहना और जब तक के लिए क्लास को लाइक करना मत भूलना मेरे बच्चों, और हर उस नीडी स्टूडेंट तक VOOGLY की इन क्लासेस को, आप एक सुपर VOOGLY है मेरे बच्चों। कौन-कौन आप में से VOOGLY हैं इस बात को साबित कर देना मेरे बच्चों। You are a great VOOGLY, you are a super VOOGLY. और मेरे हर VOOGLY के साथी से मेरा अनुरोध है कि क्लासेस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि मेरे बच्चों हर नीडी स्टूडेंट को इसका बेनिफिट मिल सके। जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है मेरे बच्चों, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी क्लास किसी भी दिन का सुपर लेक्चर नाइट शो आपका मिस ना हो, सक्सेस शो मिस ना हो मेरे बच्चों। चलते हैं, मिलेंगे कल एक नए सेशन के साथ, कुछ नया सीखेंगे वापस से और कुछ बेहतर सीखेंगे और चलेंगे अपनी जर्नी को बढ़ाएंगे आगे, अपनी AIIMS की जर्नी को और थोड़े दो कदम आगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मेरे बच्चों। शुभ रात्रि, wish you all the best. Ruhana, आपके ये हजारों स्टार मेरे लिए बहुत कीमती है मेरे बच्चों। आपका ये प्यार, आपका लगाव मुझे कुछ करने के लिए प्रेरित करता है। आप जो कमेंट मेरे साथ शेयर करते हो मेरे बच्चों, जो आप बातें लिखते हो, आपके शब्दों के अंदर इतना लगाव होता है, इमो-, इतना इमोशनल अटैचमेंट होता है कि मेरे बच्चों मुझे बेहतर से बेहतर आपके लिए कार्य करने के लिए बाध्य कर ही देता है। और मैं अपने हथियार उठा करके रात को 10 बजे आपको पढ़ाने चला आता हूं। चलिए मेरे बच्चों, शुभ रात्रि, wish you all the best, thank you so much.